आज बनाएँगे ऐसा चीज़ी नाश्ता कि सब खाते रह जाएँगे। आज मैं लाई हूँ आपके लिए cheese balls की cheesy cheesy tasty snack recipe. आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है ये और बनाने में उतनी ही आसान है और खाने वाले खाते रह जाएँगे। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ टिप्स एंड ट्रिक्स कैसे मार्केट स्टाइल में cheesy balls बनाते हैं बिना ज़्यादा खर्चा किए कुछ INGREDIENTS के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। cheesy balls बनाने के लिए आपको लेने हैं यहाँ पे दो उबले हुए आलू, उनको छील लेंगे और छीलने के बाद उसको ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहें और अगर आप नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें ताकि ऐसी और रेसिपीज़ आपको जल्द से जल्द मिलती रहें। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक तुरी लहसुन ग्रेट करके। लहसुन का फ्लेवर इस रेसिपी में चार चाँद लगा देता है। अब एक Cheese Cube की लेंगे और उसे भी ग्रेट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे अमूल चीज़ ली है, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी SNACK RECIPE है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब इसमें बहुत बारीक एक टेबलस्पून के करीब chopped Capsicum मैं ऐड कर रही हूँ। एक टेबलस्पून ही फाइनली चॉप्ड प्याज। साथ ही साथ इसमें मैं ऐड करूँगी एक tablespoon corn. Normal corn लेने हैं, इसे बॉईल नहीं करना है। अब इसमें डाल देंगे आधा टीस्पून पिज़्ज़ा या ऑरिगेनो सीजनिंग, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च, एक चौथाई टीस्पून चिली फ्लेक्स, आधा टीस्पून नमक। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। ऐसे बढ़िया बढ़िया स्नैक की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिसमें से एक है मैकिन स्टाइल पोटैटो बाइट्स, उसकी रेसिपी आप चेक कर सकते हैं। सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स होने के बाद एक बढ़िया सा डो तैयार हो गया है। अब एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। एक अमूल की चीज़ लेंगे और उसको छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर लेंगे। इसे छोटे-छोटे क्यूब्स में कट करके फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख देते हैं जब तक कि हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। अभी मैं आगे बताऊँगी इसका क्या करना है, तो वीडियो में बने रहें। अपना एक घोल तैयार करना है, उसके लिए एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे आधा कप कॉर्नफ्लोर, साथ ही ऐड कर देंगे आधा कप मैदा और थोड़ा सा डालेंगे नमक। एक चौथाई टीस्पून नमक मैंने यहाँ पे ऐड किया है। हाथ से मिक्स कर लेंगे सारे ड्राई INGREDIENTS को। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक घोल तैयार करेंगे जिसमें cheese balls को डिप करके हम तलेंगे। ध्यान रखिएगा कॉर्नफ्लोर और मैदा अच्छे से घुलना चाहिए, कोई फुटकियाँ नहीं बननी चाहिए। लम्स अगर आएँगे तो मिक्सचर अच्छे से बनेगा नहीं और इसके अंदर अच्छे से जो हमारे cheese balls हैं वो डिप नहीं हो पाएँगे। तो देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। मैदे और कॉर्नफ्लोर से ना बहुत ही अच्छा क्रिस्पीपन आता है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप चावल का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दूसरी तरफ मैंने रेडी किया हुआ है ब्रेड क्रम्ब।
ब्रेड क्रम क्या है, चार पांच ब्रेड्स को अच्छे से सुखा के इसे मिक्सी में ग्राइंड करना है और ग्राइंड करने के बाद फिर थोड़ा सा सुखाना है और इसे आप स्टोर कर सकते हैं महीने के लिए किसी भी जार कंटेनर में, फ्रिज में रख दीजिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा ये आपका। अब सब कुछ रेडी है, बस इसे शेप करना बाकी है। तो हल्का सा पानी का हाथ लेंगे और थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे हाथ में, उसे फैलाएंगे। अब वो जो Cheese Cubes हमने कट की थी ना, वो इसमें ऐड करेंगे। एक से दो पीस जितना चीज़ आपको पसंद है उतना डाल के इसे रोल करेंगे। अगर ये चिपके तो थोड़ा और पानी ले सकते हैं। इसे ऐसे जैसे मैं इस वीडियो में करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल उसी तरीके से रोल करना है। बाकी सारे cheese balls भी ऐसे ही रेडी कर लेंगे। अब इसे ब्रेड क्रम्स में कोट करना है। अब जितना एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स हो उसे झाड़ देंगे। अब बाकी सारी cheese balls पे भी सेम प्रोसीजर कर लेंगे, मैंने पहले ही रेडी कर लिया था। अब इसे कोट करेंगे जो मैदा और कॉर्नफ्लोर का घोल हमने घोला था ना, उसके अंदर। और एक बार फिर से ये जाएगी कोट होने के लिए ब्रेड क्रम्स में। आप देख सकते हैं ब्रेड क्रम्स अच्छे से कोट हो चुका है चीज़ बॉल पे। ऐसे ही बाकी सारी बॉल्स हम रेडी कर लेंगे। इसे फ्राई करने से पहले अगर आप आधा घंटा फ्रिज में सेट होने के लिए इसे रख देंगे तो और अच्छे बनेंगे ये। मुझसे तो अब बिल्कुल इंतज़ार नहीं हो रहा, तो मैं तो इसे फ्राई कर रही हूँ। एक कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर दिया था। जब तेल अच्छे से गरम हो जाए तो उसमें मैंने एक एक करके cheese balls ऐड कर दी हैं। फ्लेम को हाई रखिएगा इस समय, ये अच्छे से फ्राई हो जाए इसके लिए ज़रूरी है कि एक बारी में तीन से ज़्यादा बॉल्स मत ऐड कीजिएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं लाइट गोल्डन कलर आ चुका है। फ्लेम को लो कर देंगे। अब इसे एक मिनट के लिए और सिकने देंगे। ये बढ़िया सी आवाज़ जो आप सुन रहे हैं ना, ये चीज़ की है और इससे पता लगता है कि ये बढ़िया से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसे निकाल लेंगे और सर्व करेंगे इसे रेस्टोरेंट स्टाइल बास्केट में। देखिए कितने बढ़िया मज़ेदार लग रहे हैं, खाने में उससे ज़्यादा मज़ेदार हैं ये। मुझे आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का बहुत इंतज़ार रहता है दोस्तों, तो नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। साथ ही कोई बढ़िया सा सजेशन हो तो वो भी ज़रूर लिख के बताइएगा। तो मैं मिलूंगी अगली बार नई रेसिपी के साथ, नई टेक्निक के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.